हाय फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ लहसुन के चटपटे अचार की recipe, वो भी बिना झंझट के। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है लहसुन का अचार और ठंड के दिनों में इस अचार को खाना चाहिए, इसकी तासीर भी गर्म होती है और इतनी सारी लहसुन छीलने का तरीका भी बहुत ही आसान है। अगर recipe पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने यहाँ पर आधा किलो लहसुन ली है। अब अचार बनाने के लिए सबसे मुश्किल काम होता है इन्हें छीलना, तो आपका आज ये काम भी आसान कर देते हैं। तो सबसे पहले हम लहसुन के ऊपर और नीचे वाले हिस्से को कट कर लेंगे, जिससे कि इसकी कलियाँ निकालने में आसानी होगी। अगर इस तरीके से आप लहसुन छीलेंगे ना तो आपकी उंगली और नाखूनों में बिल्कुल भी जलन नहीं होगी। और ये हमने सारी कलियों को निकाल लिया है। बहुत ही जल्दी मैंने सारी कलियों को निकाल लिया है इस ट्रिक से। अब एक कढ़ाई में हमने पानी गर्म किया है, लेकिन सिर्फ गुनगुना रखना है, ज़्यादा पानी को गर्म ना कर लें, कहीं आप लहसुन को पानी में ही ना पका दें, इसीलिए सिर्फ हल्का ही गर्म करें, इससे ज़्यादा नहीं। अब इस हल्के गर्म पानी में हमें लहसुन की सारी कलियों को डाल देना है, जिससे कि इसके छिलके सारे गल जाएंगे और ये लहसुन को छोड़ने में देर नहीं करेंगे। दो घंटे तक हमें इसी तरह लहसुन को पानी में डुबोकर रखना है। तो लीजिए भाई, अब एक लहसुन छिलकर देखते हैं। बहुत ही आसानी से इसके छिलके निकल रहे हैं। छिलके अच्छे से गल गए हैं, जिसकी वजह से ये आसानी से निकल रहे हैं। इन छिलकों को निकालने में आपको बोरियत बिल्कुल भी नहीं होगी, लेकिन फिर भी अकेले इस काम को करने में मन नहीं लग रहा है तो अपने फैमिली मेम्बर्स की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि मैं भी लेने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, haldi ka achar और nimbu ke achar ki recipe भी मैंने आपके साथ शेयर की है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, या फिर आप चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल पर भी जा सकते हैं। तो बस इसी तरह से हम सारी लहसुन की कलियों के छिलके पहले निकाल लेते हैं। अब ये लहसुन छिल तो गई है, लेकिन अब ये थोड़ी गीली है, इसीलिए हमें इसे सुखाना होगा। एक कॉटन के कपड़े पर हम इसे इस तरह से फैला कर रख देंगे, क्योंकि इसमें पानी नहीं होना चाहिए, नहीं तो अचार ख़राब हो सकता है। ये इस तरह से मैंने पंखा चालू कर दिया है और इसे पंखे की हवा में अच्छे से फैला कर रख दिया है, जिससे कि सारा पानी सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स, recipe पूरी देख लीजिए, उसके बाद एक लाइक और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये लहसुन अच्छे से सूख गई है और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर। अब हम गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे सरसों का तेल। अचार में आप सरसों का तेल ही यूज़ करें, इससे अचार बहुत टेस्टी लगता है और ये फ़ायदेमंद भी होता है। तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे ये लहसुन की कलियाँ। तेल ज़्यादा कड़क गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो लहसुन हमारी जल जाएगी। हमें इसे फ्राई करना है तब तक जब तक कि ये हल्की सी सॉफ्ट ना हो जाए, क्योंकि कच्ची लहसुन का अचार जब हम डालते हैं तो उसको गलने में बहुत समय लगता है। लेकिन इस तरह से अगर हम अचार डालेंगे तो आज बनाओ और कल खाओ। अगर फ्रेंड्स आपने इस तरह से अचार नहीं बनाया है तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखें।
लहसुन जल्दी सॉफ्ट हो जाए, उसके लिए हम इसको पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तब तक हम मसाला निकाल लेते हैं। अब एक बाउल में मैंने यहाँ पर रेडीमेड मसाला लिया है और ये अचार मसाला पैकेट मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसमें राई दाल, सरसों दाल, हींग, नमक, मिर्ची, हल्दी सभी मिला होता है। लेकिन अगर आप घर का मसाला यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। और ये मसाला मैंने ढाई सौ ग्राम लिया है। अब इसका और टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पर दरदरी की हुई एक कटोरी सौंफ और ली है, जिसे इस मसाले में मिक्स कर देंगे। लेकिन नमक बिल्कुल भी ना डालें, इसमें नमक पहले से ही ज़्यादा डला हुआ होता है। अगर ज़्यादा तीखा आपको अचार पसंद है तो आप इसमें मिर्ची बढ़ा सकते हैं। अब सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और इधर लहसुन भी हमारी फ्राई हो गई है। ये देखिए, बिल्कुल भी जली नहीं है और ये सॉफ्ट भी हो गई है। तो फ्रेंड्स, हल्दी का जो अचार मैंने बनाया था, उसमें घर का ही मसाला यूज़ किया था, लेकिन इस बार मुझे पैकेट वाले मसाला यूज़ करके देखना था कि इससे अचार कैसा लगता है तो इससे भी अचार बहुत ही टेस्टी लगा है। आपको अलग से थोड़ा थोड़ा सामान मंगवाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ एक ही पैकेट लेकर आ जाइए। तो अब हम इन लहसुन को निकाल लेते हैं। कफ, खांसी जैसी समस्याओं में भी ये लहसुन का अचार काफ़ी फ़ायदा करेगा और छोटी मोटी बीमारी तो आपकी इस लहसुन के अचार को खाने से ही दूर हो जाएगी। अब हमने गैस तो बंद कर दिया है, लेकिन तेल हमारा अभी भी गर्म है, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और फिर उसी गर्म तेल में हम इस मसाले को डाल देंगे, क्योंकि ज़्यादा गर्म तेल में ये मसाले जल जाते हैं और अचार कड़वा हो जाता है। इसीलिए मसाले हमेशा गैस बंद कर कर ही डालें। अब इस मसाले को तेल में अच्छे से मिक्स कर देते हैं, जिससे कि गरम-गरम तेल में ये मसाला भी अच्छे से पक जाए। तो फ्रेंड्स, एक बार आप nimbu ki chutney ki recipe भी ज़रूर देखना, वो भी बहुत टेस्टी लगती है, वो भी मैंने बनाई है और आप मेरे चैनल पर जाकर देख लीजिए या फिर लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, वहाँ से देख लीजिएगा। मसाला ठंडा होने के बाद हम फ्राई की हुई ये लहसुन की कलियाँ भी इसमें डाल देते हैं। इस अचार को खाने के लिए आपको गलने का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। कच्ची लहसुन का अगर हम अचार डाल दें तो इसके लिए आपको फिर महीने भर तक इंतज़ार करना पड़ता, इसलिए आप भी आप ज़्यादा सोचे नहीं, इस ठंड अचार लहसुन का बना ही लीजिए। अब अच्छे से इस लहसुन को मसाले में मिक्स कीजिए। अगर ज़्यादा लंबे समय तक आपको अचार रखना है तो आप इसमें तेल की कमी बिल्कुल भी ना रखें। बीच-बीच में अचार को चेक करते रहें, कहीं तेल कम तो नहीं हो गया है। अब इस लहसुन में हल्का सा तीखापन होता है, उसके लिए मैं यहाँ पर विनेगर का यूज़ करूँगी। आप चाहे तो आधा नींबू का रस निकाल कर भी इसमें डाल सकते हैं, इससे टेस्ट भी बढ़ेगा और ये लंबे समय तक भी चलेगा। तो ये एक चम्मच विनेगर मैं इसमें डाल रही हूँ। इसे डालने से कोई नुकसान नहीं है, बस इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो फ्रेंड्स, क्या आपने इस ठंड में पहले से ही लहसुन का अचार बनाकर रख लिया है या फिर आप अब बनाने वाले हैं? प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ। अब अचार को पूरा अच्छे से ठंडा कर लें। अभी हमें अचार में और तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको बाद में ऐसा लगता है कि इस अचार में तेल की कमी है तो आप बाद में डाल सकते हैं, लेकिन अभी ना डालें। अब इस अचार को हमें कांच की बरनी में भरना है। आप प्लास्टिक की यूज़ ना करें। बरनी अच्छे से साफ़ धुली होना चाहिए और सूखी होना चाहिए, गीली बरनी नहीं होना चाहिए, नहीं तो अचार हमारा ख़राब हो जाएगा। ये अचार ज़्यादा होने की वजह से मैं दो बरनी का यूज़ करूँगी क्योंकि मेरी बरनी छोटी है इसलिए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको यहाँ तक की मेरी वीडियो? अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले, ताकि आने वाली मेरी और भी रेसिपी है वो आपको मिल सके। तो ये मैंने इस अचार को दो बर्नियों में डाला है। और फ्रेंड्स, मैं आपसे कहना चाहूँगी कि आप जब भी कोई रेसिपी बनाएं, किसी की भी रेसिपी देखें तो उसको पूरा देखें। तो इन बर्नियों को मैंने थोड़ा-थोड़ा खाली रखा है। अगर इसमें तेल की ज़रूरत होगी तो हम डाल देंगे। अगर हमें लंबे समय तक इस अचार को रखना है तो हमें तेल डालना होगा। तो चलिए अब इसको कर देते हैं बंद और जल्दी इस अचार को बनाइए और सबको खिलाइए। और मैं लेकर आती हूँ आपके लिए और नई रेसिपी, बहुत ही इजी टेस्टी। तब तक के लिए बाय बाय।